दोस्तों vodafone idea की बात करें तो यहाँ पे फ्राइडे को काफ़ी अच्छी हमने तेज़ी देखी है और यहाँ पे मैनेजमेंट की तरफ से कुछ बड़े बयान निकल के आए जो काफ़ी शानदार है, जो इशारा करे कि vodafone idea के दिन पलट सकते हैं। यहाँ पे ब्रोकरेज हाउस भी बहुत ज़्यादा बुलिश हो चुके हैं और लगातार बाइक की रिकमेंडेशन आ रही है। अब स्टॉक ने पिछले दिनों काफ़ी अच्छी दौड़ भी लगाई है। क्या vodafone idea इस बार ट्वेंटी को क्रॉस करके नई हाई बनाएगा, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। सबसे जो बड़ी बात है, vodafone idea की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है भारी भरकम कर्ज और कम होते हुए कस्टमर। लेकिन इसके लिए भी इन्होंने रास्ते निकालने शुरू कर दिए और पिछले दिनों काफ़ी बड़ी रकम मिल चुकी है और ऐसे में अगर हम देखें तो vodafone idea आने वाले समय सर्वाइव कर सकता है। सबसे जो बड़ा फ़ायदा है कि सरकार का पूरा सपोर्ट मिल रहा है vodafone idea को, क्योंकि सरकार भी चाहती है कि कम से कम तीन टेलीकॉम कंपनियां हो ताकि कंपटीशन हेल्दी हो। ऐसे में आने वाले समय भी vodafone idea के लिए राह आसान हो सकती है। तो जानने की कोशिश करेंगे आगे क्या हो सकता है और क्या हमें इस समय vodafone idea में निवेश करना चाहिए। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले फ्राइडे के कारोबार की बात कर ले तो स्टॉक की शुरुआत हुई 15.05 पर, पॉजिटिव शुरुआत हुई, क्लोजिंग थी गुरुवार की 15 के आसपास। इंट्राडे में 14.90 का लो बना, इसका मतलब स्टॉक के अंदर गिरावट हुई है फ्राइडे के दिन। लेकिन वहां से निचले लेवल से काफ़ी अच्छी खरीदारी लौट के आई और इसने 16.05 का हाई बनाया, काफ़ी अच्छी दौड़ लगाई और अंत में क्लोजिंग 15.80 के आसपास, जहाँ पे 5.33% की शानदार तेज़ी देखने को मिली। अब यहाँ पे वॉल्यूम टॉपर रोज़ की तरह बना हुआ है, पूरे बाजार में वॉल्यूम के मामले में नंबर वन पे था और इसके पीछे वजह भी है कि इसके शेयरों की संख्या बहुत ज़्यादा दूसरों के मुकाबले और इसी वजह से इसका वॉल्यूम टॉपर बनना रहना है हर बार हमें दिखता है। अब यहाँ पे इसकी परफॉर्मेंस देखें तो चार तारीख को जब रिजल्ट आया था हमारा, स्टॉक में गिरावट हुई भारी। उस दिन सभी स्टॉक लगभग क्रैश हो गए थे क्योंकि बाजार भी 6000 पॉइंट गिर गया था। ऐतिहासिक गिर गिरावट हुई थी पूरे इतिहास में अगर देखें तो बाजार में इतनी बड़ी गिरावट कभी नहीं देखी। तो ये स्टॉक भी लो में 13.20 तक आ गया था। उस लेवल पे लोगों ने काफ़ी अच्छी खरीदारी की, खरीदारी का एक मौका आया था। अब आप देख सकते हो वहाँ से स्टॉक ने जो दौड़ना शुरू किया तो 16 तक हो चुका है। तो पिछले दो तीन ट्रेडिंग सेशन में तेरह बीस का स्टॉक 16 तक पहुँच चुका है, काफ़ी शानदार प्रदर्शन कर चुका है। और अब आप देख सकते हो कि एक नई तेज़ी के साथ नई रफ्तार के लिए स्टॉक तैयार हो चुका है। अब इसकी परफॉर्मेंस देखें तो पिछले 10 सालों में जिसने भी निवेश किया उसको 81% का नुकसान हो रहा है, यानी जो भी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है उनको vodafone idea ने बहुत भारी घाटा दिया। पाँच साल के हिसाब से जिसने निवेश किया उसको भी 17% का ही नॉर्मल रिटर्न देखने को मिल रहा है। पिछले दो साल के हिसाब से 71% की तेज़ी बनी है। फ़ायदे में वो रहा है जिसने पिछले साल भर पहले इसमें निवेश किया है, करीब 124% का शानदार रिटर्न मिल रहा है। पिछले छः महीने में देखें तो 23% की तेज़ी बनी है। और अगर हम बात करें वन मंथ की तो यहाँ पे आपको 23% का ही पॉजिटिव रिटर्न देखने को मिलेगा, यानी पिछले एक महीने में काफ़ी अच्छा दौड़ लगा है स्टॉक ने। पिछले एक सप्ताह के हिसाब से देखो 8.6% की तेज़ी बनी है और वन डे के हिसाब से 5.7% की तेज़ी बनी है। ओवरऑल स्टॉक यहाँ से दौड़ने को तैयार हो चुका है।
तो यहाँ पे जो बड़ी गुड न्यूज़ है कि केयर रेटिंग ने इसकी रेटिंग को अपग्रेड कर दिया है। केयर रेटिंग ने अब यहाँ पे देख सकते कि भरोसा जताया है vodafone idea के ऊपर। तो लॉन्ग टर्म बैंक सुविधाओं की जो रेटिंग थी बी प्लस थी, उसको बढ़ा के डबल बी प्लस से अपग्रेड कर दिया है। तो इसका मतलब ये है कि केयर रेटिंग को भी भरोसा है, रेटिंग एजेंसियों को भरोसा है कि आने वाले समय vodafone idea अपने कर्ज को चुका पाएंगे और दिन पलटते हुए दिखाई देंगे। और दूसरी तरफ देखें जो मार्केट एक्सपर्ट है उनका राय है कि चार्ट पर वी I L का स्टॉक काफ़ी हद तक पॉजिटिव दिख रहा है। पंद्रह रुपये के आसपास सपोर्ट देखने को मिल सकता है। अपेक्षित निकट अवधि में अठारह रुपये हो सकता है। प्रभुदास लीलाधर की तरफ से सीजू कुतुबकालन ने कहा है कि शेयर पूर्वाग्रह में सुधार करते हुए फोर्टीन रुपये से ऊपर आ चुका है और जल्द ही यह एक इसका जो लक्ष्य है वो सेवनटीन पॉइंट एट जीरो के आसपास दिखाई दे रहा है और फिर एटीन पॉइंट थ्री जीरो के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो सपोर्ट फोर्टीन पॉइंट फाइव जीरो के आसपास लगा के इसमें खरीदारी करने की सलाह दी है। और प्रभुदास लीलाधर की तरफ से वैशाली पारेख ने इसमें एटीन रुपीज़ का टारगेट दिया है। और इसके अलावा जो रेलिगेयर ब्रोकिंग की तरफ से देखें तो रवि सिंह ने भी दैनिक चार्ट पैटर्न पर स्टॉक काफ़ी बुलिश दिख रहा है और फिफ्टीन रुपये के आसपास स्टॉप लॉस लगा के आप इसमें खरीदारी करें, एटीन का टारगेट आपको देखने को मिल सकता है। तो मार्केट एक्सपर्ट लगातार बुलिश बने हुए। अब टेलीकॉम कंपनियों के लिए ए आर पी यू की एक साल पहले एक सौ पैंतीस रुपये से बढ़कर एक सौ छियालीस रुपये हो गया है। इसका कंपनी का ए आर पी यू बढ़ चुका है। कंपनी ने अपनी फॉलो ऑन पेशकश एफ पी ओ के माध्यम से एटीन थाउजेंड रुपीज़ की फंड रेजिंग की है और देख सकते हो कि कंपनी चुनिंदा क्षेत्रों में फाइव जी सर्विस शुरू करने की योजना बना चुकी है। वी I L के सी ई ओ अक्षय मुंद्रा ने कहा कि फाइव जी रोल आउट अगले चौबीस से तीस महीने में कंपनी का कुल राजस्व बढ़कर चालीस प्रतिशत कवर कर सकता है। यानी कुल मिला के विजन क्लियर है। आने वाले समय कस्टमर बेस बढ़ाना है फाइव जी सर्विस के माध्यम से और देख सकते हो एफ पी ओ के पैसे का पूरा इस्तेमाल किया जा रहा है यहाँ पे। तो vodafone idea के लिए काफ़ी राह आसान हो चुकी है और ऐसे में एक के बाद एक जो मार्केट एक्सपर्ट है वो बुलिश है। I F L securities के संजीव भसीन ने भी टारगेट दिया है पच्चीस रुपये का, खरीदारी की सलाह दी है पंद्रह रुपये के आसपास। और आप देख सकते हो कि तो देख सकते हो कि गुरुवार को ही vodafone idea में फिर से खरीदारी की सलाह दी है संजीव भसीन ने। संजीव भसीन ने पिछले दिनों आप देखें तो रतन इंडिया पावर में भी नौ रुपये के आसपास खरीदारी की सलाह दी, वो भी स्टॉक डबल हुआ है, काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है। और अब देख सकते हो कि यहाँ पे स्टॉक जो है वो काफ़ी शानदार लग रहा है उनके हिसाब से। संजीव भसीन का कहना है कि देखते ही देखते नौ से अठारह हुआ स्टॉक एक बार फिर से निचले लेवल पर एंट्री का मौका बन रहा है और इस बार पच्चीस का टारगेट देखने को मिल सकता है। वर्तमान में vodafone idea का शेयर अगर देखें तो twenty day, fifty day, hundred day और टू हंड्रेड डे मूविंग एवरेज से ऊपर कारोबार करता हुआ दिखाई दे रहा है। संजीव भसीन का कहना है कि स्टॉक एक बार एटीन को पार कर गया तो बाईस रुपये तक आराम से जाएगा और उसके बाद में तेज़ी और आएगी तो उसमें आपको हैरान होने की जरूरत नहीं है। वर्तमान जिस हिसाब से अगर खरीदारी करते हैं पच्चीस का टारगेट देखने को मिल सकता है। उन्होंने कहा है कि कंपनी का बैंकों पर नेट डेट चार हज़ार करोड़ रुपए से कम, कुछ कम है। अगले एक साल में कुछ और राशि का नुकसान होगा, लेकिन मुझे लगता है कि ये वास्तव में एबिटाडा पॉजिटिव बनने रहने की राह पर इस समय स्टॉक दिखाई दे रहा है। अगले एक साल में कैश फ्लो पॉजिटिव हो जाएगा।
आपको ये आने वाले समय देखने को मिलेगा कि बहुत सारे कस्टमर जो vodafone idea से छिटक गए थे वो फिर से vodafone idea की तरफ आते हुए दिखाई देंगे। जैसे ही फाइव जी इसकी सर्विस शुरू होगी, आने वाले समय कस्टमर बेस बढ़ने शुरू हो जाएंगे। vodafone idea के लिए जो गुड न्यूज़ निकल के आ रही है, vodafone idea के अधिकारी की तरफ से जो जानकारी निकल कर आई है कि ग्राहकों की शिकायतों को कम रखने में सक्षम रहा है vodafone idea. 60% सर्विस रिक्वेस्ट को डिजिटल रूप से संभाला जा रहा है, जो पिछले 40 फीसदी के आसपास था। और कंपटीशन में बने रहने के लिए सबसे ज़रूरी है कि ग्राहकों को बनाए रखना और दूसरे टेलीकॉम सेक्टर के मुकाबले अच्छी सर्विस देना ताकि वो दूसरी तरफ न जाए, शिफ्ट न हो। तो नॉन नेटवर्क समेत शिकायतों में कमी vodafone idea के एक काफ़ी बड़ी जीत है। ग्राहकों की शिकायतों में उल्लेखनीय कमी आई है और हमारा बढ़ा हुआ net promoter score N P S न सिर्फ ग्राहकों की अपेक्षाओं को पूरा करने में बल्कि उससे भी आगे बढ़ने की हमारी प्रतिबद्धता को रेखांकित करता है। उन्होंने कहा कि कंपनी ने एक साल में नॉन नेटवर्क से संबंधित शिकायतों में सत्रह परसेंट की कमी की है और लेन देन ए पी एस में forty seven point one percent से fifty five point seven percent का सुधार देखने को मिला है। यानी जो शिकायत जो लोग करते थे वो कम आने लगी है, यानी सर्विस बेहतर हुई है और लोगों का रेस्पॉन्स पॉजिटिव हुआ है। और इसके पीछे वजह है कि कंपनी ने we I store बनाए, we I mini store बनाए, जिसके माध्यम से इनबाउंड कॉल सेंटर के माध्यम से टच पॉइंट बना के फ्रंट लाइन कर्मचारियों को सशक्त बनाकर उन कर्मचारियों को एक रियल टाइम फैसला लेने और ग्राहकों की ज़रूरतों के हिसाब से समाधान करने के लिए सक्षम बनाए, जिससे लोगों के जल्द से जल्द सारी की सारी समस्याओं का निपटारा हो रहा है और इसमें vodafone idea बहुत ज़्यादा सक्सेस हुआ है। ये vodafone idea की बड़ी जीत है। अगर कस्टमर उनसे काफ़ी ज़्यादा खुश होंगे, उनकी सेवा से उनको लाभ होगा, उनके लिए प्रॉब्लम हो जाएगी, तो कस्टमर फिर से लौट के आएंगे और vodafone idea आने वाले समय सर्वाइव कर जाएगा। अब सबसे बड़ी बात है, इस बार कंपनी का रिवेन्यू भी बढ़ा है। अगर कंपनी के अगर आप लॉस देखें तो seven thousand six hundred seventy five crore के आसपास रहा है और कंसोलिडेटेड रिवेन्यू देखें तो उसमें जीरो पॉइंट सेवन परसेंट की वृद्धि देखने को मिली है ईयर ऑन बेसिस पे, जो ten thousand six hundred seven crore के आसपास रहा है। कंपनी के पास अभी भी फाइव जी सर्विस ने फोर जी के दम पे ही अपने कारोबार को आगे बढ़ा रहे और फोर जी भी अभी सब जगह पे वो पहुंचा नहीं पाया क्योंकि फंड की कमी थी, लेकिन आने वाले इसमें वो सारी मुसीबतें कम होगी और कस्टमर बेस बढ़ेगा। यहाँ पे दूसरी एक और गुड न्यूज़ है कि vodafone idea के फोर जी सब्सक्राइबर में वृद्धि हुई है, twelve point six three crore के आसपास इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस को हुए, जो twelve point two six million के आसपास थे। आप देखो एक साल पहले, तो सब्सक्राइबर बेस बढ़ रहा है, ये सबसे बड़ी बात है। तो ऐसे में देख सकते हो कि vodafone idea भले ही इस समय लॉस में हो, लेकिन जिस तरह से कंपनी ने कमर कस ली है, मैनेजमेंट कोशिश कर रहा है, ये आने वाले समय मुसीबतों से बाहर निकल सकती है कंपनी। और सरकार का पूरा सपोर्ट मिल रहा है, सरकार ने अपनी स्टेक बेचने से भी मना किया है, सरकार इसमें बनी रहेगी। तो ऐसे में vodafone idea के दिन पलट सकते हैं और इसकी प्राइस की काफ़ी नीचे है। अभी आप देख सकते हो कि एफ पी ओ के टाइम में भी इलेवन रुपीज़ के आसपास शेयर ऑफर किए गए थे। आने वाले समय वो निवेश को बनाए रखेंगे बड़े बड़े इन्वेस्टर, तो इसकी प्राइस बढ़ सकती है। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए अच्छा मौका है कि डीप में खरीदारी करें। vodafone idea आने वाले समय फिर से जियो और एयरटेल को ज़बरदस्त टक्कर दे सकता है, तो इसकी प्राइस भी थ्री डिजिट में जा सकती है।
लेकिन रिस्क है क्योंकि पेनी स्टॉक की श्रेणी में छोटा सा स्टॉक है, थोड़ा निवेश कम ही रखें लेकिन निवेश कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर्स बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बना। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.